इसके बाद इसका बी पार्ट है। बी पार्ट में दिखाऊंगी आप लोगों को 265 पैसा इज़ इक्वल टू डैश। इसको भी हम डिवाइड करेंगे, 265 को 100 से डिवाइड करेंगे, हंड्रेड टू ज़ार टू हंड्रेड, तो 65 रिमाइंडर बच गया। हमें यहाँ आएगा आंसर रुपीज़ टू, ये रुपीज़ क्वोशंट इसका रुपीज़ बन जाएंगे और रिमाइंडर इसका पैसा बन जाएगा। Rupees two point six six five यानी टू रुपीज़ सिक्सटी फाइव पैसा इसका आंसर हो गया। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थ्री, इस क्वेश्चन नंबर टू का मैंने दो पार्ट्स आप लोगों को दिखाया, बाकी खुद करना है। क्वेश्चन नंबर थ्री देखिए, क्वेश्चन नंबर थ्री में फिल इन द ब्लैंक्स है। Fill in the blanks, fill in the blanks. इसका ए पार्ट देखिए, rupees seven point ten is equal to dash. Seven point ten rupees में कितने पैसे आएंगे, यहाँ पे पी लिखा है, तो हमें देखना है इसको, यहाँ आएगा आपको सेवन हंड्रेड टेन पैसा। उसके बाद इसका बी पार्ट देखिए, इसका बी पार्ट है rupees twenty five is equal to dash पैसा। इसमें भी हमें देखना है कितने पैसे आएंगे। ट्वेंटी फाइव रुपीज़ में कितने पैसे आएंगे, इसको हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी फाइव हंड्रेड हो गया, या ट्वेंटी फाइव हंड्रेड भी कह सकते हैं इसको, टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड पैसा भी कह सकते हैं। तो ये two hundred, two thousand five hundred पैसा हो गया ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का। तो बच्चों, आप लोगों को मैंने एक्सरसाइज फोर्टीन ए का पहले का दो पार्ट्स, दूसरे का दो पार्ट्स और तीसरे का भी दो पार्ट्स मैंने आप लोगों को समझाया। आप लोग इसको अच्छी तरह से घर में प्रैक्टिस करेंगे, फेयर कॉपी में आप बाकी पार्ट्स भी लिखेंगे। शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम।